सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस थे नोटिफिकेशन पटन अस्सलाम अलेकूम नाजरीन टैग टीवी के पागसान स्टूडियो के साथ मैं हूँ रुक्साश शहजाद सबसे पहले शामिल करते हैं न्योज हैडलाइन्स पाकिस्तान में कुरोना वार्स की शिद्ध में इजाफा हो गया मूजी वबा ने मजीद 111 जिन्दगियां च्छीन ली जबके 24 गंटों की दौरान मजीद 2256 अफ़ाद मर्स में मुद्तला हो गए डिजिटल अकाउंट में जमा कराए गए रकूम 200 मिलियन डॉलर से तजवाब उसकर गई वजीरादम इम्रान खान कहते हैं कि समंदर पार मुकीम पाकिस्तानियों का मश्कूर हूँ कम से कम कीमत पर भैतरीन कोरोना वैक्सीन पाकिस्तान लाना हदफ है वफाकी वजीर बराए साइंस और टेक्नालोजी वबाद चौदरी कहते हैं कि टार्गिट है कि बहतरीन कोरोना वैक्सीन पाकिस्तान में जल्द जल्द दस्याब हो सके इम्राण खान मेरे हतिसाब के शिकंजे में हैं तखता उलटने तक चैन से नहीं बैठेंगे सरबराज जम्यत उल्मा इसलाम मौलारा फदल रह्मान कहते हैं कि हकूमत का खात्मा करके दम लेंगे अमरीकी साफी डैनियल पर कतल केस के मुल्सेम उमर शेख की नजर बंदी गेर कानूनी करा देती कैई सिंधाई कोट ने उमर शेख को रिहा करने का हुकम दे दिया करीबी फर्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ओर्डर करें www.kreenish.com कैनिडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है एफिडेविट जब पैरा लीगल प्राब्लम्स के लिए लॉफरम आफ शिखा शारदा 905-956-6699 पहली कंसल्टेशन बिलकुल फ्री है कॉल लॉयर शिखा शारदा 905-956-6699 सरकारिय अदाद शिमार के मताबिक मुल्क में वारस से मरने वालों की तादाद 9668 हो गई है NCOC का कहना है कि 2361 मरीजों की हालत तश्वीश नाक है मजीद जान तहिस डिपोर्ट में पाकिस्नान में करोना वारस की दूसी लहर मजीद शिदद इखियार कर रही है 2668 हो गई पाकिस्तान में करोना के तजदीक शुदा केसिस की तादाद 4,65,070 हो गई National Command and Operation Center के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मताबिक गुजिशता 24 गंटों के दौरां 37,173 नए टेस्ट किये गए और 2,256 अफराद में मर्स की तश्वीश हुई है मुल्क में अब तक 4,17,134 मरीज सहत्याब हो चुके हैं जबके 2,361 मरीजों की हालत तश्वीशनाक है सरकारी आदाद शुमार के मताबिक मुल्क भर में अब तक 64,28,240 अफराद के टेस्ट किये जा चुके हैं जिसके नतीजे में पंजाब में 1,33,874 सिन में 2,7,407 खैबर पख्टून खाँ में 56,160 बलोचिस्तान में 18,005 गिल्गित बलतिस्तान में 4,838 इसलमाबाद में 36,721 जबके आज़ाद कश्मीर में 8,065 केसिस रिपोर्ट हुए हैं मुजी वाइरस से पंजाब में 3,783, सिन में 3,419, खैबर पख्टून खाँ में 1,577, इसनामाबाद में 398, बलोचिस्तान में 181, गिल्गित बलतिस्तान में 99 और आज़ाद कश्मीर में 211 मरीज जांसे हादो बैठे वजीर आज़म इमरान खान का कहना है कि ओवर्ट सीस पाकिस्तानी हमारा अलजीम सरमाया है समन्दर पार मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से तरसीर जर में तेजी आ रही है मजीद जानते हैं स्टेपोर्ट में स्टेट बैंक के रोशन डिजिटल अकाउंट में जमा कराए गई रकूम 200 मिलियन डॉलर से तजावस कर गई वजीर आज़म इमरान खान का कहना है कि मैं समन्दर पार मुकीम पाकिस्तानियों का मश्कूर हूँ जो हमारा अजीम सरमाया है उनकी जानिब से मरकजी बैंक के रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिये अर्साल करदा रकूम कल माशालला 200 मिलियन डॉलर से तजावस कर गई वजीर आजम ने कहा कि तरसील जर में तेजी आ रही है पहले 100 मिलियन डॉलर 76 दिनों में जबके अगले 100 मिलियन डॉलर महज 28 रोस में वतन पहुँचे वफाकी वजीर साइंस और टेकनालोजी फवाज चौदरी का कहना है कि कोरोना वैक्सीन की खरेदारी से मतालिग काबीना कमीटी का इजलास हुआ है वैक्सीन के दरामत पेचीदा और अहम मौामला है हम वैक्सीन के मयार पर कोई समझाता नहीं करेंगे मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में विफाकी वजीर बणाय साइंस और टेकनलोजी फवाज चौदी कहते हैं कि हमारा हदफ है कि बहतरीन करोना वैक्सीन कम से कम कीमत पर पाकिस्तान में जल दस जल महय हो सके समाजी राप्ते के वैब साइट ट्वेटर पर विफाकी वजीर बराए साइस और टेकनलोजी फवाद चौदी का कहना है कि करोना वैक्सीन खरीदारी से मुतालिक काबिना कमेटी का पहला अजलास हुआ है वैक्सीन की पाकिस्तान में दरामत पेचीदा और अहम मौमला है ताहम हमारा टार्गेट है कि बहतरीन वैक्सीन कम कीमत पर पाकिस्तान में जल्द जल्द दस्तियाब हो सके विफाकी वजीर फवाद चौदी का कहना था कि कीमत से ज्यादा आहम वैक्सीन का मुकामल महफूस होना है और वैक्सीन के मैयाद पर कोई समझाता नहीं किया जाएगा पीडियम के सरबरा मौलाना फजल रह्मान का कहना है कि नाजाईज जुना अहल हमरान के खिलाफ अल्म जहाद बुलंद कर दिया है इमरान खान को लाने वाले कह रहे हैं कि हमें कुछ ना कहो आप जानो और इमरान खान जाने मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में मरदान में पीडियम के जलसे से खिताब करते हुए जमियत अल्मा इसलाम फे के सरबरा मौलाना फजल रह्मान ने कहा है कि इमरान खान कहते थे कि नौक्रियां दूंगा और मुल्क में शेहत और दूद की नहरे बहेंगी लेकिन इस हकूमत ने तो मुल्की मईशत को तबाह करके रख दिया आज हमारे दोस मुमालिक हमसे नाराज हैं पाकिस्तान खिते में तनहा हो गया है बज़र रह्मान कहते हैं कि इमरान खान पर पराय तो क्या अपने भी एतबार करने को तैयार नहीं महंगाई के जिम्मेदार जितने अमरान खान हैं उतने उनको लाने वाले भी है सरबरा जे यू आई ने अमरान खान को मुखातिब करते हैं वो हमें कह रहे हैं कि हमें कुछ ना कहो आप जाने और अमरान खाने سربرا پی ڈی ایم نے کہا کہ ہم پہلے سے اس حکومت کو نا اہل کہتے تھے لیکن اب تو انہوں نے خود بھی اپنی نا اہلی کا اعتراف کر لیا ہے عمران خان نے خود کہا ہے کہ میرے پاس ٹیم اچھی نہیں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ عمران خان اب میرے احتساب کے شکنجے میں ہیں حکومت کا تختہ الٹنے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے سندھ ہائی کورٹ نے امریکی صحافی ڈینیل پر قتل کیس میں ملزم عمر شیخ کی نظر بندی پر بڑا فیصلہ سناتے ہوئے عمر شیخ کی نظر بندی خلاف قانون قرار دے دی عدالت نے عمر شیخ کو نظر بند کرنے کا نوٹیفکیشن کلدم قرار دیتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دے دیا مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں سندھ ہائی کورٹ نے امریکی صحافی ڈینیل پر قتل کیس میں ملزم عمر شیخ کی نظر بندی پر بڑا فیصلہ سناتے ہوئے عمر شیخ کی نظر بندی خلاف قانون قرار دے دی عدالت نے عمر شیخ کو نظر بند کرنے کا نوٹفیکیشن کل ادم قرار دیتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دے دیا عدالت نے عمر شیخ کا نام ای سی ال میں شامل کرنے کا حکم دیا اور حکومت کو عدالتی ہدایت کے بغیر عمر شیخ کے خلاف کاروائی نہ کرنے کی بھی ہدایت کی سندھائی کورٹ نے امریکی جریدے والی سٹریٹ جرنل سے منسلک صحافی ڈینئر پل کے قتل کیس میں برطانوی شہری احمد عمر شیخ کی سزا موت کو سات سال قید میں تبدیل کر دیا ہے سزا پوری ہونے پر ان کی رہائی ہونی تھی تاہم سندھ حکومت نے عمر شیخ کی نظر بندی کے احکامات جاری کیے اور وفاقی حکومت نے بھی سندھ حکومت کے فیصلے کی حمایت کی مزید خبر بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد موسیقی